Hi everyone, welcome again on Unacademy platform. तो सर आपको वॉइस वगैरह जो है क्लियर आ रही होगी। uh, नमस्कार सर, मैं अभी तक तीन कंपटीशन एग्ज़ाम दे लिए हैं, सक्सेस नहीं हुआ। एक स्टैटिक स्ट्रेटजी बताएँ प्लीज़। न्यूज़ एक्सप्रेस। सर देखो, uh, आप कह रहे हो कि आपने तीन एग्ज़ाम दिए हैं, आप सक्सेस नहीं हुए हैं। आ, तो फर्स्ट टाइम में जिनको सक्सेस मिलती है तो वो बहुत एक सही गाइडेंस में चलते होते हैं जिनको सक्सेस मिलती है। आ, दूसरा आ, आपके क्वेश्चन का आंसर, राम सिंह गोदारा जी, राम राम भाई नमस्ते। And Nirvan sir, good evening sir. ठीक आ, सर देखो सक्सेस का मैं सीधा सा बता रहा हूँ, आप एग्जाम के अंदर जो है आ, पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इन द सेंस कंपटीशन जो भी होते हैं तो वहाँ पे लगभग लगभग आपको सारी चीज़ थोड़ी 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 पता होनी चाहिए सिलेबस के अकॉर्डिंग, प्लस आपको उस कंपटीशन के नेचर का आप जिस एग्जाम को दे रहे हैं, प्लस वहाँ पे आपके हाल ही के तीन चार साल में जो पेपर हुए हैं वो आपको देखने हैं। एक चीज़ होती है हमारे साथ में आ, कि हम सोचते हैं कि दो महीने तीन महीने के अंदर लास्ट में हम तैयारी करें और हमारा एग्जाम क्रैक हो जाए, तो आज के कंपटीशन के दौर में वो संभव नहीं है कि आप दो तीन महीने की तैयारी करें और आपका एग्जाम क्रैक हो जाए। जो लोग ये बोलते हैं कि मैंने तो दो महीने तैयारी करी थी, तीन महीने तैयारी करी थी, वो बिल्कुल आपको झूठ बोल रहे हैं। उनसे पूछना आपने कितनी लंबी तैयारी करी है। दूसरी बात कि आ, सर कंटेंट जो है ना वो सेलेक्टिव रखें और थोड़ा रखें आप। आ, जैसे कि Geography की बात करता हूँ मैं, तो Geography के लिए ठीक है, तुषार सर ने बताया कि महेश बनवा लिया ना, महेश बनवा ले आएंगे। फिर उसके बाद में किसी ने बताया कि नहीं यार एक काम करो, Geography के अंदर आप उठा के ले आओ, ये बुक आती है बाजार के अंदर, वाणी प्रकाशन की आती है और ओझा सर की आती है, ये लिया ना, ये अच्छी बुक है, आप वो भी ले आए। फिर किसी ने कहा कि नहीं यार एक काम करो, आप बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन पढ़ो, बी एस ई आर पढ़ो, आप वो भी ले आए। ऐसी स्थिति में क्या होगा, आपके पास में कंटेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगा और आप पढ़ नहीं पाएंगे। आपको एक ही कंटेंट रखना है, किताबें वही हैं, चीज़ें वही हैं, वही घूम फिर के आती हैं, कोई नई चीज़ें नहीं आती हैं। आप बेसिक क्लियर करो, फिर उस पर अपनी आ, मैं बोल सकता हूँ ऊपर जो है वहाँ पे कंसेप्ट जो है वो बिल्ड करने शुरू कर दो, या फैक्ट जो है वो बिल्ड करने शुरू कर दो। एग्जाम में दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं, कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल। आपको कंसेप्ट भी तैयार होने चाहिए और आपको फैक्ट भी तैयार होने चाहिए। अगर आप इसी स्ट्रेटेजी से चल रहे हैं तो आप पेपर, पेपर क्रैक कर पाएंगे। बीच बीच में आप टेस्ट देते रहें जिससे आप ये पता लगा सकें कि आपकी तैयारी क्या चल रही है। फॉर एग्जाम्पल एमसीक्यू लगाते हैं हम, तो देखो एमसीक्यू लगा के कभी सिलेक्शन नहीं हो सकता आपका। एमसीक्यू एक टेस्ट है, वो आपको जांचने का है कि हाँ ये टॉपिक मैंने पढ़ लिया है, इसको मैं इतना जानता हूं और ये ये चीजें मैं नहीं जानता, तो इनको देखना चाहिए। ओके, एक यही तरीका है सर आपका।
गुड इवनिंग। प्लस पर मेंस की क्लास टाइमिंग क्या है सर? गिरिराज भाई, आ, गजराज जी, गजराज भाई, आ, प्लस पे जो है जय ठाकुर जी की वंशु, आ, प्लस पे मेरी जो क्लास आएगी वो 24 तारीख से आएगी और शाम को 4 बजे आएगी, 4 P M to five thirty P M जो है, आ, ये मेरी मेंस की क्लास का टाइम रहेगा Geography का आपका। ओके चलिए सर, आ, तो कल का टॉपिक आपको मिल गया होगा। दूसरा, आज की क्लास के अंदर आपको यहीं पे एक शीट जो है डिस्क्रिप्शन में शायद आपको दिख रही होगी और आप डिस्क्रिप्शन में शीट पे जा सकते हैं। आ, तो यार इकोनॉमिक्स जो है वो कपिल सर करवा रहे हैं, आप उनसे पढ़ सकते हो, वो बेटर बताएंगे आपको, है ना। वो जो कंटेंट देंगे ना, तो बुक वर्क के चक्कर में मत रहो आप, आ, वो जो कंटेंट देंगे आपको बेटर देंगे, आप उनके कंटेंट पे डिपेंड रह सकते हो। ये मैं खुद कह रहा हूँ कि केवल केवल आप वो कंटेंट देखिए, नो डाउट आपका काम बन जाएगा, किसी बुक के चक्कर में मत पड़िए। फर्स्ट ग्रेड Geography की क्लास कब से है? फर्स्ट ग्रेड की क्लास मेरी स्टार्ट हो चुकी है, डेली 2 बजे से लेकर के 3:30 बजे तक जो है ये मेरी फर्स्ट ग्रेड की ऑप्शनल Geography की क्लास चल रही है। दीपावली के बाद आपको यूट्यूब पे भी डेली एक session first grade geography का देखने को मिलेगा, board of secondary education Rajasthan की समरी, जहां से 55 क्वेश्चन आते हैं आपके, ठीक है। चलिए ठीक है सर, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये जो क्लास देख रहे हैं ये Unacademy RPSC live पे देख रहे हैं, और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो Unacademy लर्निंग ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं state PCS, then free classes access करने के लिए कोड यूज कर सकते हैं टीटी लाइव। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे तो जितनी भी फ्री क्लासेस है वो एक्सेस कर पाएंगे। प्रेजेंटली एक ऑफर चल रहा है आपका, ऑफर सेकंड नवंबर और थर्ड नवंबर यानी आज और कल के लिए है। तो अगर आप 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 3 महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाएगा, और 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 2 महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाएगा। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं आज या कल में अगर आप सोच रहे हैं तो। उसके अलावा हमारी फ्री टेस्ट सीरीज चलती है एवरी संडे को, ये स्कॉलरशिप टेस्ट सीरीज है। अगर आपको लगता है कि हाँ मैं टैलेंटेड हूं और मैं पे नहीं कर सकता या पे नहीं कर सकती, तो आप इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए और Unacademy फर्स्ट रैंक पे आते हैं तो आप पेड कोर्स जो हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं होगा। सेकंड से थर्ड रैंक पे आते हैं तो 50% ऑफ मिलेगा और फोर्थ से 25 पे आते हैं तो 25% आपको स्कॉलरशिप यहाँ पे दी जाएगी। प्लस पे आपको जितनी भी क्लासेस मिलती हैं लाइव क्लासेस मिलती हैं। उसके अलावा बैच कोर्सेज जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, ऑनलाइन ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स के आप टॉप एजुकेटर से यहाँ पे पढ़ सकते हैं। बैच कोर्स हमारा 28 अक्टूबर से आपका एक शुरू हो चुका है RAS मेंस आंसर राइटिंग का। एक प्रीलिम्स का कोर्स जो है 29 अक्टूबर से हमारा शुरू हुआ है। तो आप किसी भी अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy Plus ज्वाइन कर सकते हैं और ज्वाइन करने के लिए कोड यूज करना है टीटी लाइव। जैसे ही कोड यूज करते हैं तो साल भर की फीस तिरसठ सौ, दो साल की सात हजार पांच सौ साठ रुपए ये फीस होगी। चलिए सर, अब नेक्स्ट चलते हैं अपना सेकंड टॉपिक।
सेकंड टॉपिक जो देखने को मिलता है उसका नाम है कि आपका वॉल्केनो, ठीक है। जो अर्थक्वेक की तो बात हो गई, आपके सिलेबस में दिया हुआ है RAS के अंदर अर्थक्वेक दे रखा है, यानी कि भूकंप दे रखा है, ज्वालामुखी दे रखा है, और उनके प्रकार, उनका प्रभाव और विश्व वितरण, ये चीज दे रखी है उसमें। तो कल बेसिक बात करी थी मैंने अर्थक्वेक की, यानी कि भूकंप की। आज मैं बात करूंगा आपसे वॉल्केनो की, यानी कि ज्वालामुखी की। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो है हम बात करेंगे क्या, इनके प्रकार, मतलब इनके प्रभाव और ये कहां कहां आते हैं, इनका विश्व वितरण। एक क्वेश्चन ये बन सकता है, इनका विश्व वितरण बताइए, और एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि विश्व में सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलते हैं। तो देखो वॉल्केनो, एक वॉल्केनो क्या है, मैं बोल सकता हूं कि अर्थ से, जमीन से जो आपका आ, मतलब मैं बोल सकता हूं मैटर निकलता है या पदार्थ निकलता है कुछ आपका, आ, उसको बोलते हैं हम वॉल्केनो, या मैं बोल सकता हूं उसको ज्वालामुखी। अब एक चीज यहां पे आप देखना शुरू कीजिए कि वॉल्केनो या ज्वालामुखी को अगर मैं देखना शुरू करता हूं तो यहां पे कुछ चीजें आपको बेसिक जो है वो जाननी जरूरी है। देखो होता क्या है, अपनी जो अर्थ दिखाई दे रही है, इस अर्थ में लगभग लगभग 100 से 200 किलोमीटर के एरिया पे एक क्षेत्र पाया जाता है। इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, एस्थेनोस्फीयर, या इसको बोलते हैं हिंदी में हम दुर्बलता मंडल। ये जो दुर्बलता मंडल जो होता है, इस दुर्बलता मंडल के अंदर या एस्थेनोस्फीयर के अंदर जो चट्टानें पाई जाएंगी या रॉक्स पाई जाएंगी वो मेल्ट फॉर्म में मिलेंगी, या मैं बोल सकता हूं वो तरल अवस्था के अंदर यहां पे चट्टानें आपको देखने को मिलती हैं। मेल्ट फॉर्म में चट्टान है तो इन चट्टानों के साथ में, मतलब मैं बोल सकता हूं जितनी भी रॉक्स जो हैं वो इतने ज्यादा हाई टेम्परेचर पे हैं कि उनका जो फॉर्म है या अवस्था जो है वो तरल अवस्था है। अब देखो जमीन के अंदर जो है, जिसके अंदर आपका मैं बोल सकता हूं कुछ गैसेस भी होंगी, चट्टानों का मैं बोल सकता हूं ये लिक्विड फॉर्म में भी होंगी, जिसको हम बोलते हैं लावा प्लस गैसेस। तो देखो अगर ये जमीन के अंदर है तो मैं इसको क्या बोलूंगा, इसका नाम होगा ऐसी सिचुएशन में मैग्मा, इसको बोला जाएगा आपका मैग्मा। और जब वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, मतलब एक जमीन को इसने तोड़ा, हो सकता है ये तोड़ के निकले, हो सकता है कहीं पे दरार हुई है, शांति से आपका ज्वालामुखी निकल रहा है। तो जब ये बाहर निकलना शुरू होता है तो इसमें जो है आपका लावा अलग हो जाता है और गैसेस अलग हो जाती हैं। तो जो आपका चट्टान का मेल्ट फॉर्म जो बहता है इसको बोलते हैं हम लावा। ठीक है सर, दोबारा देखिए आप, मैं क्या कह रहा हूं, हमारी पृथ्वी के अंदर जमीन में एक क्षेत्र होता है जिसको बोलते हैं दुर्बलता मंडल, और यहीं पे मिलता है मैग्मा चैम्बर। मैग्मा क्या बोल सकता हूं मैं, लावा, लावे के अलावा प्लस यहां पे कुछ गैसेस होती हैं, इसको हम बोलते हैं आपका मैग्मा। और जब ये इरप्शन होगा यानी कि उद्गार होगा और ये धरातल पे बाहर आएगा तो ये गैसेस जो हैं, हल्की गैसेस आपकी अलग निकल जाएंगी, जिसके अंदर वाटर वेपर होता है, CO2 होता है, सल्फर डाइऑक्साइड होता है। और ये जो आपका बाहर की तरफ जो निकलता हुआ दिखाई देगा जो तरल पदार्थ बहता हुआ दिखाई देगा उसको बोलूंगा मैं लावा। यानी कि जमीन के अंदर मैग्मा और सरफेस पे हमेशा लावा। कभी भी जमीन के अंदर लावा वर्ड यूज नहीं करा जाता है। जमीन के अंदर Geography के अंदर जो टेक्निकली वर्ड यूज करा जाएगा वो मैग्मा ही यूज करा जाएगा। ओके सर, मेंस में Geography कितने नंबर की आती है? पैंसठ नंबर की आती है सर। पेपर सेकंड के अंदर पैंसठ नंबर की Geography आएगी, छोटा मोटा वेटेज नहीं है। सर एग्रीकल्चर फर्स्ट ग्रेड की प्रिपरेशन Unacademy नहीं सर, एग्रीकल्चर की अभी कोई एजुकेटर नहीं है Unacademy पर, ठीक है। आ, बनवाल सर की बुक सफिशिएंट है? यस सर सफिशिएंट है। आपके जो टॉपिक है केवल वही पढ़ना और कुछ मत पढ़ना, बिल्कुल सफिशिएंट आपका, ठीक है जितेंद्र भाई। और नेक्स्ट क्वेश्चन, यस सर मैंने बता दिया। RPSC स्कूल लेक्चर Geography के लिए course, Sunil RPSC school lecture geography के लिए कोर्स चल रहा है यूट्यूब पे जो है आपका, छह तारीख से मैं यहाँ पे शुरुआत करूंगा। टाइमिंग रहेगा उसका, अ, सुबह का, मॉर्निंग में, ठीक। तो सुबह का यहाँ पे board of secondary education Rajasthan जो है बेसिक शुरू करूंगा, तो यहाँ पे भी देख सकते हो, और प्लस का कोर्स आपका चल ही रहा है। Okay sir, then what is basalt plateau? Sir अभी मैं बात कर रहा हूं, अभी मैं इसी बात पे आया हूं, बस छोटी सी चीज समझ लो कि जमीन में जो है वो मैग्मा है, बाहर आया लावा है। अभी छोड़ो बेसाल्ट प्लेटू क्या है, एसिडिक प्लेटू क्या है, ये सारी बात हम आगे डिटेल में करेंगे। छोट मतलब स्टेप बाय स्टेप चलो यार, भागम भाग ना करो आप, है ना, इतनी ज्यादा तेज नहीं चलना है, बस चीजें समझना शुरू करो। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या बनेगा आपका। पहला क्वेश्चन ये आ सकता है कि ज्वालामुखी वॉल्केनो जो होता है क्या होगा। मैं बोलूंगा कि आपका तीव्र उद्गार के साथ में या एक इरप्शन होता है जहां से एथमॉस्फेयर से या दुर्बलता मंडल से तरल पदार्थ और कुछ गैसेस निकलती हैं, ठीक। अब ये आगे बात करेंगे कि हमें जमीन में कहां-कहां देखने को मिलता है या हमारी अर्थ पे कहां-कहां देखने को मिलता है। अ, सबसे पहले आपसे क्वेश्चन बन सकता है दो नंबर का कि, अ, जो वॉल्केनिक इरप्शन जो होता है इसके अंदर कौन-कौन सा मटेरियल निकलता है, कौन-कौन से पदार्थ निकलते हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन की डिमांड होगी। दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। आप सीधा-सीधा यहाँ पे बता सकते हैं कि सर वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो सबसे ज्यादा इसके अंदर निकलती हैं गैसेज एंड वाटर वेपर, यानी कि मैं बोलूंगा कुछ गैसेज और जलवाष्प। मैक्सिमम 60 टू 90% जो है ये आपका मतलब इनका परसेंटेज पाया जाएगा। गैसेस के अंदर CO2 sulphur dioxide देखने को मिलती है। दूसरा, यहां पे कुछ पार्ट्स निकलते हैं, यानी कि जब जैसे इरप्शन होगा ना, धरातल टूटेगा, सरफेस टूटेगा, तो कुछ आपके विखंडित पदार्थ या टूटे हुए पदार्थ निकलेंगे जिनका आकार कितना होगा, मटर के दाने जितना होगा, बिल्कुल जैसे गोल गोल मटर के दाने होते हैं वैसा होता है। इनको बोलते हैं लैपली। तो आप बोल सकते हो एक क्या निकलेगा इसके अंदर आपका लैपली निकलेगा। और क्या निकलता है इसके अंदर, टफ। टफ किसको बोलते हैं, धूल और राख से बने हुए चट्टान के टुकड़े, यानी कि वॉल्केनिक इरप्शन हो, होगा तो यहां से आपकी कुछ डस्ट निकलेगी, कुछ राख, राख जो होगी वो होगी, इससे मिलके जो टुकड़े बने होंगे उनको बोलेंगे हम टफ। कुछ आपके कोणाकार, मतलब आपके कुछ इस तरीके से कुछ टुकड़े होंगे पत्थर के, इनको बोलेंगे हम ब्रेसिया।
बड़े बड़े पत्थर जब आपका धरातल टूटता है तो खूब बड़े बड़े पत्थर आपके हवा में उछलते हैं और वापस जब नीचे आके गिरते हैं तो उनको बोलते हैं वॉल्केनिक बम। इतना लिख देना पांच चीज कि वॉल्केनिक इरप्शन में निकलने वाले पदार्थ बताओ। दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, एक बेसिक क्वेश्चन मैं बोलूंगा ज्वालामुखी उद्गार के अंदर जलवाष्प गैस सर्वाधिक मात्रा में। दूसरा कुछ विखंडित पदार्थ, तो बड़े मोटे पत्थरों को बोलते हैं बम। फिर आपका कुछ कोणाकार पत्थर, इनको बोलते हैं ब्रेसिया। धूल और राख से बने हुए टुकड़ों को बोलते हैं टफ, और लैपली मटर के दाने के आकार के जो छोटे टुकड़े होते हैं इनको बोलते हैं लैपली। ठीक है, ये आप बता सकते हो इसके अंदर। Then sir उसके बाद में अब देखो वॉल्केनिक इरप्शन होता है ना, तो यहां से निकलता है लावा, और लावा जो है ये दो तरीके का निकलता है। ये क्वेश्चन बनता है, जैसे अभी क्वेश्चन पूछा सर बेसाल्टिक प्लेटू क्या होता है, या वैसे ही पूछ ले कि ज्वालामुखी लावे को बताइए, क्योंकि पिछले अगर आप पेपर देखेंगे ना तो उसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है सिंडर शंकु क्या होता है, या आपसे पूछ ले वॉल्केनिक क्रेटर क्या होता है, या आपसे पूछ ले कालाडेरा क्या होता है। तो वॉल्केनिक इरप्शन से जितनी भी चीजें बन रही हैं वो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब ज्वालामुखी निकल गया है, ये मैटर निकल रहा है, इसके अंदर एक चीज निकल रही है लावा। ठीक, इस लावे को हम डिवाइड करना शुरू करते हैं कि लावा कौन कौन सा हो सकता है। तो देखो लावा जब निकलेगा जमीन में से, अब देखो एक चीज का ध्यान रखना आप, हमारे सरफेस पे, धरातल पे सबसे ज्यादा जो देखने को मिलता है इसको बोलते हैं सरफेस को केमिकल बेस पे हम सियाल। ठीक है, जो धरातल जो होता है ना जिसपे हम रहते हैं इसको बोलते हैं हम क्या, सियाल, यानी कि ये बना हुआ है सिलिका प्लस एल्यूमिनियम से। ठीक, हिंदी में भी सियाल बोलोगे, इंग्लिश में भी सियाल बोलोगे, ये सिलिका से और एल्यूमिनियम से मिलकर बना हुआ है। वॉल्केनिक इरप्शन आएगा, ऑब्वियस उसके अंदर सिलिका निकलेगी, हो सकता है सिलिका की मात्रा ज्यादा हो, हो सकता है सिलिका की मात्रा कम हो। ठीक है, तो वॉल्केनिक जब इरप्शन होगा तो यहां पे लावा दो तरीके का निकलता है। एक लावा जो होगा इसको मैं बोलूंगा एसिडिक, यानी कि मैं बोल सकता हूं ये अम्लीय लावा निकलेगा, और दूसरा लावा जो निकलेगा इसको मैं बोलूंगा बेसिक, बेसिक या बेसिक को मैं बोल सकता हूं आपका बेसाल्टिक, या इसको बोल सकता हूं मैं क्षारीय भी बोल सकता हूं। ठीक है, एसिडिक एंड बेसिक दो तरीके का लावा निकलता है जब वॉल्केनिक इरप्शन होता है, ज्वालामुखी का उद्गार होता है। एसिडिक लावा जो होता है ना, ये होता है बिल्कुल गाढ़ा, बिल्कुल मतलब जैसे आपका ये समझ लो बेसन का जब हलवा बनाते हैं या सूजी का हलवा जब बनाते हैं तो हलवा जैसा थिक होता है ना, गाढ़ा होता है, वैसा हलवा जैसा मूंग का हलवा मान लो। अब ये आपकी इच्छा है, जो हलवा मानना है, जो हलवा आपको पसंद है वो हलवा आप मान सकते हो। अरे यार एक मिनट रुक जाओ सर, एक मिनट रुक जाओ सर, फोन धोखा दे गया है, आ, मैसेज मैं पढ़ दूंगा, ठीक है, फोन धोखा दे गया, एकदम से बोल गया फोन। चलो सर, तो यहां पे ध्यान रखना, मैं मैसेज पढ़ दूंगा सर, आ, अभी जो भी आपके डाउट होंगे मैं बताता चला जाऊंगा। फोन जो है वो ऑफ हो गया। तो यहां पे <coughs> दो तरीके का लावा दिखाई दे रहा है, अम्लीय और <coughs> क्षारीय।
ध्यान रखना, ये निर्धारण जो करा जाता है ये किसके आधार पे करा जाएगा? ये करा जाएगा लावे के अंदर उपस्थित सिलिका की मात्रा पे। लावे के अंदर अगर सिलिका ज्यादा होगी तो सिलिका अगर अधिक देखने को मिलती है, ऐसी स्थिति में लावा जो है गाढ़ा हो जाएगा और सिलिका का नेचर होता है एसिडिक यानी कि अम्लीय होता है। ठीक है, गाढ़ा लावा होगा, ये अम्लीय लावा कहलाया जाएगा। रंग जो है इसका येलो दिखाई देगा, पीला रंग दिखाई देगा। और सर ये गाढ़ा जो देखने, इसका घनत्व डेंसिटी जो होती है वो कम होती है इसकी। ठीक है, और ये लावा जब एसिडिक कभी भी निकलता है ना तो वॉल्केनिक माउंटेन ही बनते हैं। क्यों निकलते हैं माउंटेन, ये भी मैं अभी बताऊंगा आपको, या अभी देख ही लीजिए। मान लो ये जगह है, यहां से ज्वालामुखी उद्गार हुआ, लावा गाढ़ा है, गाढ़ा है तो दूर तक बह नहीं पाएगा ये, और इस तरीके से इस तरीके से ये निकलता रहेगा और निकलता रहेगा। इस तरीके से क्या होगा आपका एक माउंटेन बन जाएगा। ठीक है, बेसाल्टिक लावा सर सिलिका की मात्रा जो होती है वो इसके अंदर कम होती है। सिलिका कम होगा तो सिलिका की जगह कौन लेगा? सिलिका की जगह लेगा इसके अंदर फेरस, मैग्नोफेरस जिसको बोलते हैं, या मैं बोल सकता हूं ये एफ ई बोल सकते हो इसको। ये क्या होता है आपका लोहा होता है। और जब इसके अंदर लोहा या लोहा तत्व पाए जाएंगे, आयरन पाया जाएगा, फेरस पाया जाएगा, उसकी वजह से ये क्या होगा आपका थिन होगा, पतला होगा। सिलिका कम है और ये क्या होगा, पतला होगा। और पतले के साथ में मैं बोल सकता हूं यहां पे आपको एक चीज और देखने को मिलेगी, इसका रंग जो होगा वो ब्लैक होगा, काला होगा, और लोहे की वजह से इसका घनत्व जो है या डेंसिटी जो है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी आपको। ठीक है सर, समझे बात क्या कहना चाह रहा हूं? मैं कह रहा हूं ज्वालामुखी उद्गार के अंदर दो तरीके के लावा निकलते हैं। एक तो निकलता है आपका एसिडिक लावा यानी कि अम्लीय लावा, और एक निकलता है बेसिक लावा जिसको बोलते हैं क्षारीय लावा। अम्लीय लावा जो होता है इसकी विशेषता कि इसके अंदर सिलिका की मात्रा अधिक होती है, और जो बेसिक होता है उसमें सिलिका की मात्रा कम होती है। उसकी जगह क्या होगा यहाँ पे फेरस जो होगा या एफई जो होगा ये अधिक पाया जाएगा। अब इस सिचुएशन के अंदर क्या हो जाएगा आपका फेरस या एफई अधिक पाया जाता है, तो मैं ये बोल सकता हूं कि ये जो अम्लीय लावा होगा ये गाढ़ा होगा, चिपचिपा होगा, रंग जो है इसका पीला होगा, येलो कलर होगा, डेंसिटी यानी कि घनत्व इसका कम पाया जाता है। और जो फेरस से बनता है ये क्या होता है, पतला होता है, थिन होता है, रंग जो है इसका ब्लैक होता है और इसकी डेंसिटी यानी कि घनत्व जो है वो अधिक पाया जाता है। अब देखो ज्वालामुखी उद्गार के अंदर अगर एसिडिक लावा निकल रहा है, चिपचिपा लावा होगा। देखो कभी भी आप सोचो कोई गाढ़ी चीज किसी चीज को तोड़ते हुए निकल रही है, तो गाढ़ी चीज तोड़ती हुई निकलेगी ना तो उसमें साउंड या आवाज जो है वो बहुत तेज होता है। जैसे ये आपका गाढ़ा लावा निकलेगा ना, जैसे सिंपल मैंने एक सरफेस मान लिया कि प्लेन सरफेस है, ये धरातल है प्लेन, यहां पे अभी तक कुछ भी नहीं है, और जमीन से वॉल्केनो निकलना शुरू हुआ तो वॉल्केनो निकलेगा तो ये लावा गाढ़ा है, बहुत ज्यादा चिपचिपा है, इसके अंदर गैसेस भी हैं, ये एकदम से हमारे धरातल पे फोर्स लगाती हैं, ताकत लगाती हैं और इस धरातल को तोड़ के निकलती हैं। और जब इस धरातल को तोड़ के निकलेंगी तो उसकी वजह से क्या होगा, साउंड आएगा, बहुत तेज आवाज आएगी, धमाका होगा एक, ठीक। और ये लावा जो है अब दूर तक बहना शुरू करेगा, मतलब बहना शुरू करेगा, क्योंकि ये लावा गाढ़ा है तो गाढ़ा है तो इस वजह से दूर तक आपका बह नहीं सकता, दूर तक नहीं बह सकता। तो यहां पे क्या होगा, इस तरीके से लेयर पे लेयर बनती चली जाएंगी और क्या बन जाएगा, वॉल्केनिक माउंटेन या ज्वालामुखी पर्वत का निर्माण हो जाएगा इस सिचुएशन के अंदर, ठीक है सर। अब दूसरी सिचुएशन देखना शुरू करता हूं मैं। दूसरी सिचुएशन के अंदर मेरे को क्या दिखाई देगा आपका, सर ओबीसी में अस्सी बन रहे हैं यार, ओबीसी में अस्सी बन रहे हैं तो लोकेश भाई तैयारी करो सर आप। सर E W S eighty eight marks से तैयारी शुरू करनी चाहिए यार रमेश भाई, मैं फिर कह रहा हूं करनी चाहिए। Sir I have secure 95 in prelims exam now, sir आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रोग्राम पर आ, प्रकाश डालो ना सर। सर ये क्लास यूट्यूब पर रोज होगी सर, रोज ही हो रही है नेहा जी प्रेजेंटली। तो आज शायद यहाँ पे एक शीट जो है ये भी अपलोड करी हुई है, आप जो लिंक दिखाई दे रहा है यहाँ पे जा सकते हैं, या फिर एक Geography बाय Tushar Tyagi करके आपको एक चैनल दिखाई देगा, टेलीग्राम चैनल, आप वहाँ पे भी जाके जो है आप जो क्लास है मतलब शीट जो है गूगल शीट एक बनाई है आंसर राइटिंग के लिए, वो आपको प्रोवाइड करवाइए। कल जो टॉपिक करवाया था उसके क्वेश्चन है, और ध्यान रखना मैं क्वेश्चन वही चेक करूंगा फाइनली। आज तारीख है आपकी तीन ता, दो तारीख, तीन चार पाँच, फेस्टिवल आ रहे हैं, मैं पांच तक का टाइम दे रहा हूं, तीन चार पांच, पांच तक वो क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, तो मैं चेक करके बता दूंगा कि किस क्वेश्चन में क्वेश्चन में क्या कमी है, किसके आंसर में क्या कमी है और क्या क्या आपको चेंजेस करने हैं। ओके सर, क्लियर है? आपके डाउट जितने भी हैं 80 प्लस स्कोर वाले आंख बंद करके तैयारी करो, कोई टेंशन नहीं है। आओ चलो सर, अब देखो ये जो पतला लावा निकलता है ना, मैंने क्या कहा, ये सामान्यतः यहां से निकल रहा है पतला लावा। अब ये दूर तक फ्लो करेगा, ये दूर तक फ्लो करेगा, दूर तक आपका बहेगा। अब जब ये दूर तक बहेगा तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, यहां पे इस तरीके से एक प्लेटू बन जाएगा और इसी को बोलते हैं हम बैसाल्टिक पठार। कभी भी देख लेना, पठार आपको देखने को मिलेंगे ना, उस पठारी क्षेत्र में आपको हमेशा ब्लैक सॉइल मिलेगी, उस पठारी क्षेत्र में हमेशा कॉटन प्रोडक्शन मैक्सिमम देखने को मिलेगा, उस पठारी क्षेत्र के पास में आपको लाल मिट्टी मिलेगी, ठीक है। ये सारी की सारी विशेषता होंगी उस पठारी क्षेत्र के अंदर। और ये बैसाल्टिक प्लेटू एरिया जो होते हैं ना, यहाँ पे मिनरल्स भी मिलेंगे आपको हमेशा। आयरन और लगा देना, भारत के अंदर देख लो आप, छोटा नागपुर का पठार देख लो या दक्कन का पठार देख लो, यहाँ पे आपको आयरन और अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। क्लियर है सर ये कहानी फेरस वाली? तो ज्वालामुखी लावा पांच नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, ज्वालामुखी लावे का वितरण कीजिए, तो आप बोलेंगे ज्वालामुखी लावा दो प्रकार का होता है, वॉल्केनिक लावा टू टाइप, मतलब दो टाइप में डिवाइड करते हैं, एसिडिक, तो इसके बारे में आपको यही लिखना है, रंग पीला, सिलिका की मात्रा अधिक इसके अंदर पाई जाती है।
वेट कम होगा, बहुत ज्यादा थिक होता है, गाढ़ा होता है और उच्च तापमान पर यह मेल्टिंग पॉइंट होता है। ध्यान रखना, ये जरूर मेंशन करना है कि सिलिका की बेस पे डिवाइड करे गए हैं। तो अगर आप सिलिका का नहीं बता रहे हैं ना तो आपका आंसर अधूरा है सर। आपको ये जरूर बताना है कि आप इसको एसिडिक लावा क्यों कह रहे हैं। तो आंसर में पहली चीज यही लिखनी है कि इसके अंदर सिलिका की मात्रा जो है वो अधिक पाई जाती है, पैंसठ से पिचासी प्रतिशत तक, और इसलिए इसका नेचर जो होता है वो एसिडिक होता है, अम्लीय होता है। बेसिक लावा आप बोलेंगे इसके अंदर सिलिका की मात्रा जो है कम होती है, पचास प्रतिशत से, पचास से पैंसठ प्रतिशत, पचपन से पैंसठ के आसपास देखने को मिलेगी, पैंतालीस से साठ लगभग, ठीक। सिलिका की मात्रा कम और उसकी जगह फेरस होता है, इसलिए इसका वजन ज्यादा होता है और ये पतला होता है, इसका भार अधिक होता है और सामान्यतः इसके फलस्वरूप आपके उद्गार से पठार का निर्माण होता है। ये आपको मेंशन करना है। सिलिका का जरूर मेंशन करना है अगर ज्वालामुखी लावे के प्रकार के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ बैठे, ठीक। पांच नंबर का क्वेश्चन बन सकता है या दो नंबर का बन सकता है कि ज्वालामुखी लावे के प्रकार बताइए। तो यहाँ पे दो नंबर का अगर क्वेश्चन बन रहा है तो आपको यही लिखना है, अम ज्वालामुखी लावे को दो प्रकार में बांटा जाता है, अम्लीय व क्षारीय, ठीक। ज्वालामुखी लावे को सिलिका के आधार पे दो भागों में बांटा जाता है। सही आंसर ये होगा, ज्वालामुखी लावे को किसके आधार पे बांट रहे हो आप, लावा का जो डिवीजन कर रहे हो या लावा जो उसको डिवाइड कर रहे हो तो किसके बेस पे कर रहे हो। तो सबसे पहले एग्जामिनर को, एग्जामिनर जो है उसको यह बताना है कि ज्वालामुखी लावे को सिलिका के आधार पे दो भागों में बांटा जाता है, अम्लीय व क्षारीय लावा। फिर अम्लीय लावा लावे के अंदर सिलिका परसेंटेज बता दो और क्षारीय या बेसिक लावे के अंदर आप सिलिका परसेंटेज बता दो। बस इतना सा ही, दो नंबर के क्वेश्चन में इतना ही लिखना है। आपकी वर्ड लिमिट भी पूरी हो जाएगी और आप आंसर भी दे देंगे पूरा का पूरा कंप्लीट, ठीक है। अब सर आगे देखना शुरू करते हैं। ज्वालामुखी लावा आपका निकल गया। अब देखो वॉल्केनो के टाइप, ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि टाइप ऑफ volcanism बताइए। इरप्शन के अकॉर्डिंग, उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी के प्रकार बताइए कि कौन-कौन से प्रकार के ज्वालामुखी देखने को मिलते हैं हमें, ठीक। तो देखो अकॉर्डिंग टू इरप्शन जो टाइप ऑफ volcanism, या मैं बोल सकता हूं उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी का प्रकार या ज्वालामुखी का वर्गीकरण। अब देखो हो सकता है ज्वालामुखी कहीं पे आ रहा है, बहुत तेज आपका ब्लास्ट हुआ है, धमाका हुआ है आपका, सर ज्वालामुखी राख फ्यूमिस लैपली बॉम्ब, सर बता दिया ये सर मैंने रमेश भाई आपको। आ, सर कहां दोगे क्वेश्चन? वंशु क्वेश्चन जो है सर ये क्लास यूट्यूब पे क्वेश्चन जो है ना ये यहाँ पे आपको मैसेज जो है वो टैग मिला होगा आपका एक, है ना, यहाँ पे एक मैसेज जो है वो टैग करा होगा, आप यहाँ पे आके देख सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम पे मैं शीट आज मेंशन कर दूंगा आपकी, टेलीग्राम पे जो है ना शीट मेंशन कर दूंगा, या फिर आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आओ आप, और डिस्क्रिप्शन में ऐड होनी तो चाहिए यार, डिस्क्रिप्शन लिंक में, चलो ठीक है, अगर नहीं है ना तो मैं ऐड कर दूंगा उसको। एक मिनट, मैं ऐड कर ही देता हूं, मैं ऐड कर ही देता हूं। यहाँ पे एक गूगल शीट का मैंने लिंक जो है ना वो ऐड करा हुआ है, आप इस पे आके और अपना आंसर फोटो खींच के, जो आप आंसर लिख रहे हो फोटो खींच के वो सबमिट कर देना, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चंस डले हुए हैं सारे के सारे। दो स्टार्टिंग वाले जो क्वेश्चन है, अगर आप इस शीट को खोल के देखते हो तो स्टार्टिंग वाले जो क्वेश्चन दिखाई देंगे, तीन चार क्वेश्चन, वो सारे के सारे आपको दिखाई देंगे क्या दो नंबर के। ये शीट यहाँ पे खुल भी नहीं रही क्या यार? चलो ठीक है, मैं टेलीग्राम पे कर दूंगा, और यहाँ पे खुलती है तो ठीक है, नहीं खुलती तो मैं इसको टेलीग्राम पे आपका ऐड कर दूंगा। ये वाली जो फॉर्म जो है ना गूगल फॉर्म, मैं इसको टेलीग्राम पे आपका ऐड कर दूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर यहाँ पे खुलता है तो ठीक है, नहीं खुलता है तो टेलीग्राम पे डाल दूंगा। आओ चलो आ, सर, वॉल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी के प्रकार, तो प्रकार के अंदर ध्यान रखना ज्वालामुखी उद्गार के अनुसार चार प्रकार का होता है। दो नंबर का क्वेश्चन आएगा, सीधा सीधा फैक्ट देना है, और अगर पांच नंबर का क्वेश्चन आना है तो यहाँ पे थोड़ा सा इनके बारे में लिखना है। तो उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी जो है चार प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? हवाईयन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन एंड पीलियन, ठीक है, चार टाइप के होंगे, Hawaiian, Stromboli, Vulcanian and Pelian, ये चार टाइप होते हैं आपके लाइक टू इरप्शन। देखो अगर आप इरप्शन देखना शुरू करते हैं तो यहां पे आपका देखने को मिलता है जो इरप्शन जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, या उद्गार जो है वो दो तरीके का होता है आपका। आ, एक तो देखने को मिलेगा आपका फीजर इरप्शन और एक आपको देखने को मिलेगा क्या सेंटर इरप्शन, यानी कि मैं बोल सकता हूं केंद्रीय उद्गार वाले ज्वालामुखी, और एक देखने को मिलते हैं कौन से आपके, यहां पे इसको बोल सकते हैं आपका दरारी उद्भेदन वाले ज्वालामुखी। इनको भी देख लेते हैं फीजर और सेंटर इरप्शन को। यह क्वेश्चन बन सकता है कि उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी के प्रकार, तो मैं बोल सकता हूं उद्गार के अनुसार चार प्रकार होंगे, Hawaiian, Stromboli, Vulcanian and Pelian. Fissure eruption और आपका सेंटर इरप्शन की बात कर लेते हैं। मान लो हमारी ये अर्थ दिखाई दे रही है, सरफेस दिखाई दे रहा है, ठीक है, और यहां पे कोई एनर्जी लग रही है आपकी विपरीत। पृथ्वी के अंदर ध्यान रखना, अर्थ के अंदर से फोर्सेस काम करती हैं, बल काम करते हैं। आपने कई जगह देखा होगा कि कहीं पे इस तरीके से पर्वत बने हुए हैं, कहीं पे आपने देखा होगा ऐसे बहुत बड़ी घाटी बनी हुई है, तो ये अर्थ के अंदर से बनने वाली चलने वाली फोर्सेस की वजह से होता है। मान लो कहीं पे विपरीत दिशा में बल चल रहे हैं, इस तरीके से एंटी फोर्सेस चल रही हैं, तो उसकी वजह से क्या होगा, दरार हो गई, और उस दरार की वजह से यहां पे जो इरप्शन होगा वो होगा आपका सेंटर, मतलब फीजर इरप्शन, या इसको बोलेंगे हम शांत उद्गार। इसको क्या बोलेंगे हम, शांत उद्गार देखने को मिलेगा। और कुछ एरिया ऐसे होते हैं कि जहां पे आपका वॉल्केनो निकला, वो देखने को मिलता है कि आपका सेंटर इरप्शन तोड़ता हुआ, इसको बोलते हैं हम केंद्रीय उद्गार वाला।
उद्गार के अनुसार चार टाइप देखने को मिलता है। सबसे पहले देखने को मिलता है हवाईयन टाइप volcanism. देखो हवाईयन टाइप volcanism, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि हवाईयन वर्ड जो है ये हमारे पास में कहां से आया है। हवाईयन जो आपको एरिया देखने को मिलता है, हवाई है एक आइलैंड, ये देखने को मिलता है मेरे को पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, यहां पे देखने को मिलता है एक हवाई आइलैंड। ये है आपका क्या नाम इसका, हवाई आइलैंड, ठीक है। ये जो हवाई आइलैंड है ना, यहां पे इस तरीके के वोल्केनो देखने को मिलते हैं और इसी के नाम पे इसका नाम दिया गया है। क्यों दिया गया है सर हवाईयन टाइप पे ऐसा क्या देखने को मिलता है? ये हवाई टाइप का जो ज्वालामुखी देखने को मिलता है, ये फीजर और ये सेंटर इरप्शन, ये दो आप देख लेना, ठीक है। एक तो फीजर देखने को मिलता है, इसका उद्गार ये प्लेटो के अनुसार बताऊंगा, अभी इसको छोड़ दो आप। हवाईयन का आप ध्यान रखना, हवाईयन जो देखने को मिलता है बिल्कुल शांत टाइप का, यानी कि यहां पे दरार हो रही है और बिल्कुल slow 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 lava निकल रहा है। तो ज्वालामुखी का उद्गार यहाँ पे शांत रूप से होता है क्योंकि लावा जो है बहुत ज्यादा पतला होगा और इस एरिया के अंदर कुछ इस तरीके की दरार देखने को मिलती है। दूसरा इसमें एक लाइन लिख देना केवल कि ये आपका हवाई आइलैंड पे देखने को मिलता है, इसलिए इसका नाम दिया गया है हवाईयन टाइप volcanism या हवाई तुल्य ज्वालामुखी। हवाईयन के बाद में दूसरा देखने को मिलेगा आपको स्ट्रोम्बोली वॉल्केनो। तो स्ट्रोम्बोली वॉल्केनो मैं बोल सकता हूं आपका सिसिली जो देखने को मिलता है इटली के अंदर, मेडिटेरियन सी आप देखोगे, भूमध्य सागर के अंदर आपको ये दिखाई देता है, ये दिखाई दे रहा है मेडिटेरियन सी। यहाँ पे इटली के आइलैंड है, इनको बोला जाता है सिसिली आइलैंड ग्रुप, ठीक है। और सिसिली आइलैंड ग्रुप के अंदर भी एक आइलैंड है जिसका नाम है लिपारी। जैसे अपने इंडिया के अंदर बोलते हैं ना अपन अंडमान निकोबार आइलैंड ग्रुप, तो इसमें बोलते हैं north Andaman, mid Andaman, south Andaman, Car Nicobar, great Nicobar. वैसे ही सिसिली के अंदर होगा आपका क्या, यहां पे देखने को मिलता है कौन सा, आ, इटली के अंदर सिसिली आइलैंड ग्रुप देखने को मिलता है। और सिसिली आइलैंड ग्रुप में देखने को मिलता है एक आइलैंड जिसका नाम है लिपारी। इस लिपारी आइलैंड पे वॉल्केनो आता है, इसको बोलते हैं हम कौन सा, स्ट्रोम्बोली, ठीक है। ये आज इमेज नहीं डाल पाया मैं इसके अंदर। तो यहां पे आप बोलोगे कि आपको देखने को मिलता है कौन सा दूसरा टाइप, स्ट्रोम्बोली टाइप का। सबसे पहला हवाई तुल्यन, दूसरा स्ट्रोम्बोली। तो स्ट्रोम्बोली टाइप का वॉल्केनो कैसा होता है, हवाईयन से थोड़ा सा तेज होगा, क्रस्ट जो है वो टूटेगा और उसके साथ में मैं बोल सकता हूं कि मेडिटेरियन सी के अंदर देखने को मिलता है, भूमध्य सागर में देखने को मिलता है। ये चीज प्रीलिम्स के लिए है, मेंस के लिए नहीं है, इसको मत डालना कि इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं, इसको डालने से कोई नंबर नहीं मिलेगा आपको मेंस में। तीसरा है आपका क्या, वॉल्केनो टाइप का वॉल्केनो ज्वालामुखी, और ये भी सिसिली के अंदर देखने को मिलता है। इसका उद्गार थोड़ा सा तेज होगा और वॉल्केनिक इरप्शन के बाद में जो गैस होगी ये आपका कुछ इस तरीके से दूर तक आपकी फैलती हुई दिखाई देगी, कुछ इस तरीके से, ठीक है। हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन, और लास्ट में आपको जो डालना है फोर टाइप का जो डालेंगे वो डालेंगे कौन सा आप यहाँ पे, पीलियन टाइप वॉल्केनो। तो पीलियन टाइप का जो होता है सबसे तेज होता है, इतना तेज हुआ है कि इंडोनेशिया के अंदर जो सुंडा आइलैंड है उसके अंदर जब कभी हुआ था, ठीक है, पीलियन टाइप का, यहाँ पे क्राकातोआ ज्वालामुखी देखने को मिलता है यहाँ पे इंडोनेशिया के अंदर, यह है इंडोनेशिया, यहाँ पे दिखाई देगा सुंडा आइलैंड, ठीक है।
यहां पे जब इसका इरप्शन हुआ था 1902 के अंदर, तो ऑस्ट्रेलिया तक इसकी आवाज आई थी, इतना तेज ये इरप्शन हुआ था। उसके अलावा ये पूरा एरिया जो है बादलों से, या मैं बोल सकता हूं इस गैस से इतना ज्यादा भर चुका था, डस्ट से इतना ज्यादा भर चुका था कि कई महीनों तक यहां पे सनलाइट नहीं आई थी, सूर्य की रोशनी नहीं आई थी। ठीक है सर, तो ज्वालामुखी उद्गार के अनुसार अगर पूछे, ज्वालामुखी उद्गार के अनुसार इसके प्रकार बताइए, सीधा सा फैक्चुअल क्वेश्चन आया, रट्टा मार लो, याद कर लो, कुछ भी कर लो कि सर उद्गार के अनुसार चार प्रकार का ज्वालामुखी होता है, हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन एंड पीलियन। उद्गार के अनुसार ये क्रम है इनके। हवाई तुल्यन सबसे स्लो इरप्शन होगा, या मैं बोल सकता हूं इसका बिल्कुल शांत टाइप का इरप्शन होगा। स्ट्रोम्बोली उससे थोड़ा सा तेज होगा, वॉल्केनियन उससे और तेज होगा, और पीलियन इतना तेज होगा कि क्रस्ट का, या मैं बोल सकता हूं धरातल का लगभग लगभग सारा हिस्सा जो है वो तोड़ के ऊपर ले जाएगा और हवा के अंदर जो उसको उछाल देगा। और इतना भी कहा जाता है कि ये पत्थर इतने ऊंचे उछले थे कि आपके मतलब कई घंटों बाद नीचे आके गिरने शुरू हुए थे, और ऐसे लग रहा था कि ऊपर कोई ऊपर से बम गिर रहा हो। ये देखने को मिलता है पीलियन टाइप का। हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन एंड पीलियन, ये चार टाइप जो है आपको ध्यान रखने हैं। इनके क्रम लिख सकते हो आप। दो नंबर का क्वेश्चन भी बन सकता है, यहां से पांच नंबर का भी क्वेश्चन बन सकता है कि उद्गार के अनुसार ज्वालामुखी के प्रकार बताइए, तो आप बोलोगे हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन एंड पीलियन। ठीक है, अब देखो यहां पे दो चीजें आती हैं, मैं एक चीज और क्लियर कर दूं। ये क्वेश्चन जो है ना दो तरीके से बन सकता है। जैसे कैसे बन सकता है, पहला पहला तो बन सकता है कि आप उद्गार के अनुसार, ठीक है, मतलब अकॉर्डिंग टू इरप्शन, ठीक, ध्यान से सुनना, मैं कह रहा हूं उद्गार के अनुसार अकॉर्डिंग टू इरप्शन, तो मैं बोलूंगा अकॉर्डिंग टू इरप्शन दो टाइप, सेंटर एंड फीजर, केंद्रीय उद्गार और आपका देखने को मिलता है दरारी उद्गार। दरारी उद्गार वाला या शांत उद्गार वाला, ये सामान्यतया इसके अंदर आपका तीव्रता कम होती है, बेसिक लावा निकलता है। और केंद्रीय उद्गार वाला मैं बोल सकता हूं ये तीव्र उद्गार के होते हैं और यहां पे बहुत तेज साउंड आता है। ठीक, ये प्लेट की बात जो है, जब प्लेट टेक्टोनिक बताऊंगा तब मैं बताऊंगा ये क्या है, ये दूसरी चीज, अभी प्लेट टेक्टोनिक नहीं बताई है इसलिए इसको भी रुक जाओ। अगर पूछे आपका कि ज्वालामुखी तीव्रता के अनुसार बताइए, तीव्रता के आधार पर ज्वालामुखी का वर्गीकरण कीजिए। एक तो है इरप्शन के अकॉर्डिंग, उद्गार के अनुसार, और एक कह रहा है इसकी तीव्रता के अनुसार। ठीक है, जो आपके सेंटर इरप्शन वाले वॉल्केनो हैं इनको इनकी तीव्रता के आधार पे भी हम डिवाइड कर रहे हैं। पहले तो मैं ज्वालामुखी को उद्गार के अनुसार बांट रहा हूं कि सर दो तरीके से है, एक तो कहीं से दरार हो रही है वहां से निकल रहा है, इसको मैंने बोल दिया आपका कौन सा फिजर इरप्शन, और एक कहीं से आपका यहां पे निकल रहा है, इसको मैंने बोल दिया सेंटर इरप्शन। अब मुझसे यह पूछ रहा है कि तीव्रता के आधार पे बताओ, मतलब इनकी विध्वंसता, या मैं बोल सकता हूं आ, कितना तेज साउंड कर रहे हैं ये, या कितना ज्यादा आपके आ, नुकसान कर रहे हैं ये, तो इसके अनुसार बताओ। तो मैं बोलूंगा इसके अनुसार चार हैं सर, हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली, वॉल्केनियन एंड पीलियन। बता दोगे सर इतना?
ये इतना ध्यान रखेंगे आप लोग। आ, सर वैश्विक टाइप भी होता है ना, है सर? Unacademy पर RAS मेंस का बैच चल रहा है? यस विपुल भाई चल रहा है आपका, बिल्कुल चल रहा है। पैसिफिक ओशन में बात मैं करूंगा अभी, कार्तिक अभी बात नहीं करी है मैंने आपका। आ, बत्तीलाल जी सर विशुविन विसुवियस आ रहा है यार, विसुवियस हवाई तो नहीं। सर बत्तीलाल जी आपका मैं डाउट क्लियर करता हूं अभी, विसुवियस बता रहे हो ना, मैं अभी क्लियर करता हूं, ठीक है। विथ एग्जाम्पल पूछा था, यस इनके एग्जाम्पल भी बताऊंगा मैं रमेश भाई, मैं इनके एग्जाम्पल भी बताऊंगा आपका, ठीक है। मेंस वाला कोर्स कब तक आने की उम्मीद है? मोतीलाल भाई मेंस वाला मेरा 24 से वैसे चल रहे हैं मेंस के कोर्स, मेंस के कोर्स हमारे शुरू हो गए हैं। मैं Geography जो है 24 से शुरू करूंगा। अगर आप मेंस पूरा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। प्रेजेंटली प्लस पे हैं तो जो कोर्स चल रहे हैं उनको आप ज्वाइन कर लीजिए, प्रेजेंटली जो क्लासेस चल रही हैं। बत्तीलाल जी ने कहा है कि सर एक होता है कौन सा, विसुवियस टाइप का। सर बिल्कुल होता है। देखो विसुवियस टाइप का वॉल्केनो जो है, प्लीज इसको इरप्शन टाइप में मत डालना। क्यों मत डालना ये भी मैं आपको रीजन बताता हूं। देखो ये इसका मतलब ये टाइप कुछ होता है ना, जैसे वल्केनियन, हवाई तुल्यन, स्ट्रोम्बोली एंड वल्केनियन बताया मैंने, हवाई तुल्यन बताया, स्ट्रोम्बोली बताया, वल्केनियन बताया, फिर बताया मैंने पीलियन। इसका नेचर जो है ना वो वॉल्केनियन जैसा ही होता है, नेचर इसका वॉल्केनियन जैसा ही होगा, ठीक है। पर इसमें दिक्कत क्या है, जब इरप्शन होता है तो इसका लावा जो है वो दूर तक, ऊपर दूर तक उछलता है। इरप्शन इसका तीव्रता उतनी है जितनी वल्केनियन की विसुवियस की, पर इसमें लावा दूर तक उछलता है, ठीक है। और मैं बोल सकता हूं इसके ऊपर जो है ना, मतलब कुछ बादल बन जाएंगे, क्लाउड्स बन जाएंगे, जैसे फूल गोभी होगी आपकी। मतलब इसका इरप्शन जब होगा तो लाइक ये मान लो ये इरप्शन हुआ तो इसका लावा जो है ये दूर तक फैलेगा और यहां पे कुछ इस तरीके का, यहां पे कुछ इस तरीके के क्लाउड्स बन जाएंगे ऊपर, फूल गोभी की तरह, ठीक है। बेसिकली इसको जो विसुवियस को जो खोजा था ना, या इसको जो खोजने का काम करता है वो प्लिनियन करता है, और इसलिए इसको प्लिनियन टाइप का वॉल्केनो कहते हैं। मैं इसको इसलिए बताने से बच रहा था कि आपको कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं देगा RAS में, आपको नहीं देगा, इसमें ना कंफ्यूज हो जाओगे आप। और विसुवियस, प्लिनियन ये ऑप्शनल Geography के काम की चीज है, जो ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कर रहा है उसके काम की है। जो RAS मेंस दे रहा है ना, उसको मैं बिल्कुल भी ये सलाह नहीं दूंगा कि आप इतने डीप जाके मेंस की तैयारी करो, क्योंकि आपको सारी चीजें तैयार करनी है दोस्त, है ना सर। और आपका एक आंसर जो है एक जनरलाइज आंसर होना चाहिए, स्पेशल, मतलब स्पेशलाइजेशन जो है वो सब टॉपिक पे करना या सभी सब्जेक्ट पे करना मुश्किल काम होता है, ठीक है सर। तो जनरलाइज आंसर लिखोगे तो नंबर अच्छे मिलेंगे, स्पेशलाइजेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। स्पेशलाइजेशन करने के चक्कर में या आप या विशिष्टता ग्रहण करने के चक्कर में आपके कुछ टॉपिक जो हैं वो बहुत ज्यादा कमजोर रह जाएंगे, ठीक है। और कमजोर रह जाएंगे तो फिर समझ रहे हो आप बात, एग्जाम क्रैक करने के लिए जरूरी है कि सारे टॉपिक आप थोड़ा थोड़ा जानो।
विशेष किसी एक टॉपिक को जानते हो तो आप उस टॉपिक के ज्ञाता बन सकते हो, परंतु एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते। फिर मेरी तरह बोर्ड पे ही पढ़ाओगे और कुछ नहीं करोगे। ओके सर, समझ गए? आगे चलें, आगे देखना शुरू करते हैं। बत्तीलाल जी क्लियर है आपका? चलो सर, तो यहाँ पे देखने को मिल गया विसुवियस टाइप का, ये चार टाइप देखने को मिल गए। देखो यहाँ पे ये इरप्शन जो है ना, ये उसी के अकॉर्डिंग है। ये यहाँ पे लावा कहाँ कितनी दूर तक उछल रहा है। जो फिजर इरप्शन है, लावा बिल्कुल शांत निकल रहा है, दूर तक बह रहा है। फिर उसके बाद में हवाईयन, हवाईयन में बिल्कुल शांत, फिर उसके बाद स्ट्रोम्बोली, फिर उसके बाद वॉल्केनियन, फिर पीलियन आपका, ठीक है। प्लिनियन जिसको बोल रहे हो ना आप, प्लिनियन जो जिसको बोल रहे हो या विसुवियस जिसको बोल रहे हो, ये है विसुवियस। और इसका नेचर जो है ना वो, वो वोल्केनियन टाइप का ही होता है, बट यहाँ पे लावा कम उछल रहा है, इसके अंदर लावा दूर तक उछलता है, साउंड कम आएगा, लावा थोड़ा सा दूर तक उछलेगा। ये बहुत तेज होता है प्लिनियन टाइप का, क्रस्ट को तोड़ देता है। ये चार क्रम याद रख लेना बस, और कुछ नहीं करना है। अब सर ज्वालामुखी से बनने वाली कुछ लैंडफॉर्म्स होती हैं, स्थलाकृति होती हैं, जिनसे दो दो नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं आपके, ठीक। तो ज्वालामुखी से कैसी आपकी स्थलाकृतियां बनेंगी ये देखते हैं। जैसे आपसे पाट प्रदेश के बारे में पूछ लिया गया, या मेसा या बूटी के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया गया है, पिछले मेंस में देखेंगे। ज्वालामुखी शंकु के बारे में पूछा गया है कि व्हाट इज सिंडर शंकु, कंपोजिट कोन, या आपका मैं बोल सकता हूं आपका परिपोषित शंकु, बेसिक लावा कोन, एसिडिक लावा कोन, इस तरीके के क्वेश्चन, या वॉल्केनिक प्लग, डार्ट, डायट्रम, मेसा, बूटी, ये क्वेश्चन जो हैं ये टॉपिक दो दो नंबर के हैं और दो दो लाइन के हैं। आपको इनकी जो डेफिनेशन जो है वही पता होनी चाहिए, डेफिनेशन पता है तो आप आंसर लिख सकते हैं। पांच नंबर का बन सकता है तो बोलेगा बोलेगा कि वॉल्केनो से बनने वाली आपकी एक्सटर्नल लैंडफॉर्म्स या बाह्य स्थलाकृतियों का वर्णन कीजिए, या फिर बोलेगा आपसे कि इंटरनल लैंडफॉर्म्स या आंतरिक स्थलाकृतियों का वर्णन कीजिए। ये पांच नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। यहां से दो नंबर के इन पे सिंगल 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 क्वेश्चन बनेंगे। मैं दो नंबर और पांच नंबर दोनों की बात करूंगा। तो देखो वॉल्केनिक क्रिया के द्वारा बनने वाली स्थलाकृति कैसे बनेगी सर? सर हो सकता है ये धरातल दिखाई दे रहा है, ये लावा जो है बाहर आया, बाहर आके जम रहा है आपका, तो अलग अलग तरीके की लैंडफॉर्म से स्थलाकृतियां बन रही हैं, ठीक। हो सकता है लावा अंदर जम गया तो अलग अलग तरीके की स्थलाकृतियां बन रही हैं, लैंडफॉर्म्स बन रही हैं। सबसे पहले हम देखना शुरू करते हैं क्या वॉल्केनिक कोन को देखना शुरू करते हैं कि सर ये क्या बीमारी है, या आपकी मैं बोल सकता हूं बाह्य स्थलाकृति कौन सी देखने को मिलती है आपकी, ठीक है। सेंटर इरप्शन से कौन कौन से आपको लैंडफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। आ, इसके अंदर मैं आपकी एक इमेज निकालना चाहूंगा यार, इसमें इमेज है नहीं है, गूगल बाबा यही हेल्प करेंगे अपनी, अब और तो कौन करेंगे यार।
आ जाओ, चलो सर, यहाँ पे कुछ ढंगी से आपको इमेज देखने को मिलेगी एक, आ, लाइक ये भी इमेज ढंग की नहीं ली हुई है यार, नॉन कॉपीराइट इमेज जो है ढंग की मिलनी चाहिए। लाइक ये आप इस इमेज को देखना शुरू करो, ठीक है, आ, इस इमेज को देखना शुरू करो आप, ये देखिए आप, दिखाई दे रही है इमेज कुछ, मतलब वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा था, एक खड्डा बना हुआ है पूरा का पूरा, और यहाँ पे क्या बनी हुई है, एक लेक बनी हुई है, ठीक है, एक लेक बनी हुई है। तो सबसे पहले मैं एक वर्ड बोलता हूं एक्सटर्नल लैंडफॉर्म्स के अंदर, ये जो लेक बोलते हैं इसको बोलते हैं हम क्रेटर लेक, है ना। इसकी बात करता हूं कि ये कैसे बन रही है क्रेटर लेक। बाह्य स्थल आकृति है एक्सटर्नल लैंडफॉर्म्स में, मैं बोल रहा हूं आपका केंद्रीय विस्फोट के द्वारा जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो कुछ शंकु जो है वो टूट जाएगा, उसके पश्चात एक बड़े आकार का खड्डा बनता है, इसको क्रेटर बोलते हैं। आओ चलो इसको देखते हैं क्या होगा क्रेटर। मान लो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, ज्वालामुखी उद्गार हुआ, जहां पे ज्वालामुखी उद्गार होगा ना वहां पे लावा निकला, ये दूर तक बह रहा है ऐसे। अब क्या बन जाएगा, यहाँ पे एक वॉल्केनिक माउंटेन बन जाएगा, ज्वालामुखी पर्वत बन जाएगा। अगली बार फिर इरप्शन हुआ, इरप्शन हुआ तो अब क्या देखने को मिलता है, ये जो ऊपर वाला एरिया है इसका जो मुंह है इस तरीके का यहाँ पे खड्डा बन जाएगा, और इस खड्डे को हम क्या बोलेंगे कि ये है सर वॉल्केनिक क्रेटर, ये है ज्वालामुखी क्रेटर, ठीक है। और इरप्शन होना बंद हो गया, इसके अंदर बारिश का पानी भर गया, तो इसको बोलूंगा मैं क्रेटर लेक। क्या बोलूंगा इसको मैं, क्रेटर झील बोलूंगा। भारत के अंदर महाराष्ट्र की लोनार झील इसका एग्जाम्पल है, बहुत अच्छा, ठीक है। लोनार झील जो है उसको उल्का लेक भी बोलते हैं, क्रेटर लेक भी बोलते हैं। उसका निर्माण क्रेटर से हुआ है, बाद में वहां पे उल्का गिरी है आपकी, ठीक है। वो एक वॉल्केनिक क्रेटर था, बाद में उल्का भी गिरी है। तो लोनार झील जो है उसका उदाहरण है आपका महाराष्ट्र की। और राजस्थान के अंदर आबू वाली जो नक्की लेक है वो भी क्रेटर झील का उदाहरण है अपने, है ना। तो क्रेटर जब है बहुत बड़ा हो जाएगा, इसको मैं बोल दूंगा कि सर क्रेटर का बड़ा रूप, इसको बोलते हैं काल्डेरा। ये ध्यान रखना है आपको। तो क्रेटर या काल्डेरा समझने में आया, ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था और ये वॉल्केनिक माउथ था, ये देखो पूरा का पूरा पर्वत था, ये एरिया टूट गया इसका, और इस खड्डे के अंदर आपका पानी भर गया है, इसको मैं क्या बोलूंगा आपका क्रेटर लेक या क्रेटर झील। और क्रेटर का बड़ा रूप क्या होता है, काल्डेरा आपका, ठीक। सर आपने Indian Geography के नोट्स सेंड नहीं किए कंप्लीट हिंदी में टेलीग्राम पर। अमन, अमन भैया मैं कर दूंगा, दोबारा कर दूंगा यार, भाई साहब गलती हो गई सॉरी, मैं दोबारा कर दूंगा सर, टाइम मिलते ही मैं कर दूंगा, है ना। जैसे नेक्स्ट टाइम टाइम मिलेगा मैं आपको श्योर हंड्रेड वन परसेंट जो है प्रोवाइड करवा दूंगा आपका। सर मैंने पटवारी की तैयारी, सर ये आपका मैसेज रविंद्र भाई मैं देख चुका हूँ, अस्सी मार्क्स हैं, बिल्कुल आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए।
ठीक है सर, 80 मार्क्स हैं, आपको बिल्कुल मेंस की तैयारी करनी चाहिए। तो देखो बाह्य स्थलाकृति के अंदर सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको, एक दिखाई दे रहा है क्या, क्रेटर दिखाई दे रहा है, और क्रेटर का बड़ा रूप क्या होता है, काल्डेरा। तो 2 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि क्रेटर झील किसे कहते हैं, झील भी आपके सिलेबस में है, पूछ सकता है क्रेटर किसे कहते हैं। लिख सकते हैं ज्वालामुखी उद्गार के समय या केंद्रीय उद्भेदन के समय जब आपका सेंटर इरप्शन होता है तो शंकु का कुछ भाग टूट जाता है और उसके पश्चात यहाँ पे जो मेरे को खड्डा दिखाई देता है, इस खड्डे को मैं क्या बोलता हूं आपका, क्रेटर के नाम से ही जाना जाएगा आपका, ठीक। और क्रेटर का जब विस्तार होता है तो उसको क्या कहा जाता है, काल्डेरा कहा जाता है। और जब इसमें क्रेटर में वर्षा का जल भर जाता है तो इसको क्या बोलते हैं हम, क्रेटर लेक कहते हैं, क्रेटर झील कहते हैं। अब बात करते हैं वॉल्केनिक कोन की, ज्वालामुखी शंकु की। वॉल्केनिक कोन या ज्वालामुखी शंकु, सिंपल सी बात है, शंकु किसको कहा जाएगा, तो मैं बोलूंगा शंकु जो है किसको कहेंगे हम, आपका इस तरीके की, मतलब इस तरीके की कोई आकृति बनेगी, इसी को तो हम शंकु कहेंगे। शंकु और क्या होगा, इस तरीके की आपकी स्थलाकृति बनेगी। या मैं बोल सकता हूं कि सर एक शंकु, गणित में आपने खूब पढ़ा होगा कि सर एक गोला देखने को मिल रहा है, एक शंकु देखने को मिल रहा है, तो शंकु यही तो होता है, इसी को तो हम बोलते हैं शंकु। वॉल्केनो इरप्शन जो होते हैं उसमें भी इस तरीके के आपके शंकु बनते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसका भी एक कुछ इमेज दिखाता हूं, कल यार मैं इमेज लेके आऊंगा नेक्स्ट टाइम पे। ये आ, मेरे को खुद को ही फील हो रहा है कि जो इमेजेस मेरे पास थी प्लस के कोर्स में तो मैंने डाली हुई थी यार, यहाँ पे जो है ना इमेज मैं कल ये इमेज का यूज करूंगा, कल मैं आपको ये इमेजेस दिखा दूंगा कल सारी के सारी। देखो फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे पूछे शंकु, ये तो दिखाई दे रही है एक मेरे को, ये जो लेक है इसका नाम है आपका क्रेटर लेक, दिखाई दे रही है ये, ये है एक क्रेटर लेक, ये यूएसए की क्रेटर लेक है, ठीक। और नेक्स्ट आप देखना शुरू करते हो वॉल्केनिक शंकु की बात करते हैं, तो ये स्ट्रोम्बोली की मैं बात कर रहा हूं ना, ये देखो ये वॉल्केनिक शंकु बन रहा है, बन रहा है कौन, ज्वालामुखी उद्गार हुआ है, लावा यहाँ पे जमता चला गया, जमता चला गया। तो इटली का जो देखने को मिलता है ना स्ट्रोम्बोली, ये स्ट्रोम्बोली की इमेज है। स्ट्रोम्बोली लाइक इस तरीके से आपको दिखाई देता है, इस तरीके से आपको दिखाई देता है। ये वॉल्केनिक कोन मतलब पूरा क्षेत्र जो है ज्वालामुखी लावे से बना हुआ है, ये लावा यहाँ पे निकलता गया और ये कोन बनता गया, इसको कहा हमने वॉल्केनिक कोन, या इसको मैं क्या कह रहा हूं आपका ज्वालामुखी शंकु। ये पूरा मेरे को शंकु दिखाई दे रहा है, ज्वालामुखी शंकु है ये पूरा का पूरा, है ना। तो शंकु जो है जरूरी कोई थोड़ा है कि ये आपका लावे से बना हुआ हो, जरूरी तो नहीं है लावे का बना हुआ शंकु, किससे बन सकता है सर? वॉल्केनिक इरप्शन में कई बार राख भी निकलती है, तो कई बार ऐसा शंकु देखने को मिलता है जो राख का बना होता है, ठीक। तो यहां पे आपका जो आ, पहला जो शंकु देखने को मिलता है वॉल्केनिक कोन जो बनता है, इसको बोलते हैं हम क्या आपका सिंडर शंकु, जो कि पिछली बार दो नंबर का क्वेश्चन आया था, पिछली बार या पिछले से पिछली बार 2016 में।
कि सिंडर शंकु, हिंदी में इसको बोलेंगे हम राख शंकु, ठीक है, हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, राख शंकु, या बोलेंगे इसको सिंडर कोन। सिंडर कोन किसे कहते हैं? दो नंबर का ये क्वेश्चन सीधा सा है, यह क्वेश्चन मतलब कम ऊंचाई वाले होते हैं, ये तो डालना ही नहीं है, दो नंबर का है तो मैं क्या बोलूंगा, इसका निर्माण ज्वालामुखी धूल, राख व विखंडित पदार्थों के द्वारा होता है और इसके निर्माण में तरल पदार्थों का योगदान नहीं होता, बस। या मैं बोल सकता हूं कि ज्वालामुखी धूल व राख के द्वारा निर्मित जो शंकु होते हैं उनको सिंडर शंकु कहते हैं। दो नंबर आपके सीधे सीधे हैं यहाँ पे, ठीक। आप ये बता दो, एक उसका एग्जाम्पल बता दो कि सिंडर शंकु का एग्जाम्पल कौन सा है, तो एग्जाम्पल भी मैं आपको नेक्स्ट जो है मॉडल आंसर जब इनके दूंगा बना के, अभी मैं टॉपिक बता रहा हूं, जब मॉडल आंसर दूंगा तो विथ मैं इनके एग्जाम्पल भी दूंगा कि हाँ इसका उदाहरण है, क्योंकि RPSC के अंदर आप आंसर लिख रहे हैं तो प्लीज Geography के अंदर आप एग्जाम्पल जरूर बताएं उसका। अगर आप एग्जाम्पल नहीं बता रहे हैं तो भी आपके मतलब पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। दो नंबर वाले क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैथ की तरह हैं, इसमें सबसे ज्यादा स्कोर कर सकते हैं आप, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं इसका निर्माण धरातल पर स्थित बालू पत्थर, शैल या चूना पत्थर के द्वारा होता है। इन टुकड़ों को क्या कहा जाता है, सिंडर कहा जाता है, राख कहा जाता है। जिसमें लावे का योगदान नहीं होता उसको बोलते हैं हम सिंडर शंकु। समझ गए? सिंडर शंकु में तो कोई दिक्कत नहीं है, बताओ सर, ठीक है। सिंडर शंकु में तो कोई दिक्कत नहीं है ना भाई जी? बिल्कुल पूरा कोर्स लेके आऊंगा प्लस पे यार, और तो क्या प्लस पे तो लेके ही आऊंगा यार, मैं Geography पूरी लेके आऊंगा, Indian geography, world geography and Rajasthan geography for RAS mains, for RAS mains prelims के लिए फाउंडेशन मेरा चल रहा है आपका। गुरुजी प्लस पर सर एससी फीमेल की कितने नंबर पे, तो 70 प्लस हो तो तैयारी शुरू कर दो आप, 70 प्लस हो तैयारी शुरू कर दो आप, ठीक। एआरसी ऑफिशियल ने बता दिया 65 प्लस सर तैयारी कर सकते हो, बिल्कुल एससी फीमेल में कर सकते हो 65 प्लस पे आप। गिरिराज समझने में नहीं आया, गिरिराज भाई समझने में नहीं आया क्या भाई जी? सर समझने में नहीं आया? नो, सिंडर शंकु नहीं आया समझने में? 180 एससी मेल मजाक कर रहे हो क्या? सिलेक्शन है तुम्हारा, प्रीलिम्स मेंस लिख रहे हो आप। सिंडर शंकु की कहानी क्लियर है क्या बताओ सर? सिंडर शंकु पता लग गया, वॉल्केनिक इरप्शन जो हो रहा है तो उसके अंदर केवल केवल आपका राख का योगदान होता है आपका। सेकंड ग्रेड के लिए कोर्स चल रहा है भाई, मैं Geography करूंगा सेकंड ग्रेड के अंदर एसएसटी के और पेपर फर्स्ट की आपकी। सेकंड ग्रेड का पेपर फर्स्ट का पेपर चल रहा है कल्पना जी। आओ चलो नेक्स्ट देखना शुरू करते हैं। नहीं सर ऐसा नहीं, क्लियर है, ओके। टीचर कौन है? टीचर, अरे यार पीपीटी निकलवाओ यार आप, कहां गई?
ये सर पेपर जो है सेकंड ग्रेड का ये जो चल रहा है ये चल रहा है। अभिषेक सर जो है हिस्ट्री पढ़ाएंगे, तरुणा मैम जो है आपको current affairs and Rajasthan art and culture पढ़ाएंगे, विशाल सर Geography पढ़ाएंगे, प्रशांत सर पॉलिटी पढ़ाएंगे एंड गोविंद राम सर जो हैं ये आपको साइकोलॉजी पढ़ाएंगे, ठीक। और आने वाले टाइम पे मैं भी यहाँ पे आपको एसएसटी की सेकंड जो पेपर है उसकी Geography करवाऊंगा, सोशल साइंस स्टडी की, ठीक है। एआरसी बता दिया सर मैंने आपको। अब आगे देखना शुरू कीजिए, सिंडर शंकु के बाद में आता है कंपोजिट शंकु, ठीक। मैं बोल रहा हूं ज्वालामुखी शंकु, तो शंकु के प्रकार, सिंडर शंकु बात हो गई दो नंबर का, दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है कंपोजिट शंकु किसे कहते हैं। कंपोजिट, कंपोजिट को बोला जाता है हिंदी के अंदर मिश्रित शंकु, हिंदी में भी ध्यान रख लेना, इसको बोलेंगे मिश्रित शंकु। तो मिश्रित शंकु सभी प्रकार के शंकुओं में सबसे ऊंचा होता है। इसका निर्माण ज्वालामुखी के उद्गार के समय निकले हुए पदार्थों के द्वारा होता है। विश्व के ऊंचे शंकु इसी प्रकार के उदाहरण हैं। इस शंकु का निर्माण ज्वालामुखी के लावे के बार-बार जमा होने के कारण होता है। क्या लिखोगे दो नंबर का क्वेश्चन कि ज्वालामुखी उद्गार के बार-बार, मतलब ज्वालामुखी लावे के बार-बार निकलने के कारण जो है जो शंकु बोलता है उसको बोलते हैं मिश्रित शंकु या कंपोजिट शंकु, ठीक। विश्व में सर्वाधिक ऊंचे शंकु इसी प्रकार के ज्वालामुखी के देखने को मिलते हैं। बस इतनी सी कहानी खत्म। कैसे बनेगा कंपोजिट शंकु? मान लो ये एरिया है, यहां पे ज्वालामुखी उद्गार हुआ, ये लावा निकल के बहा, फिर दोबारा उद्गार हुआ, फिर लावा दोबारा आके ये फिर बहा जमा, फिर तिबारा हुआ, फिर ये जमा, फिर उद्गार हुआ, फिर ये जमा। तो यहां पे परत की परत जो है जमती चली जाएंगी इस तरीके से। और ये जो कौन बनेगा, शंकु बनेगा, इसको बोलेंगे हम क्या, कंपोजिट शंकु, या इसको मैं क्या बोलूंगा, मिश्रित शंकु। सिंडर शंकु की कहानी क्लियर है? सिंडर शंकु या राख शंकु, कंपोजिट शंकु या मिश्रित शंकु क्या होगा? ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, ये लावा निकला, फिर दोबारा लावा निकला, फिर आगे नेक्स्ट आपका लावा निकला, तो इस तरीके से लेयर से लेयर जमती चली जाती है। लावा गाढ़ा है, दूर तक बह नहीं पा रहा है और बीच में जम रहा है, ये जो कौन बन जाएगा, ये बन गया आपका कंपोजिट शंकु। ठीक, सिंपल सा है कंपोजिट शंकु आपका। तीसरा देखने को मिलता है परिपोषित शंकु, मतलब भाई साहब ये खुद में है ही नहीं। क्या देखने को मिलेगा? वॉल्केनिक पाइप जो होता है उसमें एक अलग से नाली बने, मतलब आपकी एक उपशाखा बन जाएगी और मुख्य शंकु के नीचे देखने को मिलता है। इसके फलस्वरूप छोटे छोटे शंकु देखने को मिलते हैं परिपोषित। आओ परिपोषित कैसे बनता है? मान लो ये यहां पे वॉल्केनिक इरप्शन हुआ और ये ज्वालामुखी पर्वत बन गया। देखो इरप्शन होता है ना, तो लावा जिसके सहारे आता है जमीन से, इसको बोलते हैं हम वॉल्केनिक पाइप, या इसको बोलते हैं हम ज्वालामुखी आ, नाल बोल दो या वॉल्केनिक पाइप बोल दो, ये बोला जाएगा इसको। इसके सहारे ज्वालामुखी निकलना शुरू होता है आपका।
ये ऊपर किसी वजह से यहां पे लावा बिल्कुल जम गया है, बिल्कुल जम गया है, और यहां पे क्या हो गया आपका, फिक्स हो गया है ये। और इसके अंदर अब इतनी ताकत नहीं है, अंदर से इतनी फोर्स से नहीं आ रहा कि इसको तोड़ पाए ये। ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, यही समझ लो एक पानी का पाइप है, पाइप का ऊपर से मुंह जो है बिल्कुल आपने पैक कर दिया, बंद कर दिया, वो क्या करेगा, जहां से कमजोर जगह है, पाइप में कहीं से छेद है, वहां से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। यहां पे भी यही होता है। ये दूसरी जगह से क्या करेगा, यहां से अब लावा निकलना शुरू हो जाएगा और लावा निकलेगा यहां से, तो यहां पे भी एक शंकु बन जाएगा। यानी कि मैं बोलूंगा शंकु पे शंकु, ठीक है, कौन पे एक कौन देखने को मिलेगा, इसको बोलते हैं परिपोषित शंकु। ठीक है सर, क्लियर है। सबसे पहले मैंने क्या बताया, सिंडर शंकु, राख शंकु, उसके बाद सेकंड बताया कंपोजिट या मिश्रित शंकु, तीसरा बताया परिपोषित शंकु। दो दो नंबर के क्वेश्चन बनेंगे तो भाई साहब इसमें ध्यान रखना आप। इस शंकु में ज्वालामुखी नली से छोटी छोटी उपशाखाएं निकलती हैं, वह मुख्य शंकु के नीचे लावा जमा होने लगता है, इसके फलस्वरूप छोटे छोटे शंकु देखने को मिलते हैं, या बोल सकते हो मुख्य शंकु पे उपशंकु का निर्माण होता है आपका। ठीक, बेसिक लावा शंकु या बेसिक लावा कोन, देखो बेसिक लावा कोन जो है इसको बोलते हैं हम शील्ड शंकु के नाम से जाना जाता है। सामान्यतः इसके लिए जो वर्ड यूज करा जाएगा वो करा जाएगा शील्ड कोन के नाम से। बेसिक लावा शंकु क्या होता है, मैं बोल सकता हूं कि सर जब ज्वालामुखी उद्गार दरारी उद्भेदन होता है, या मैं बोल सकता हूं आपका जब फीजर इरप्शन होता है, इसको बोलते हैं दरारी उद्भेदन, यानी कि एक दरार नेचुरल रूप से जमीन से हुई और यहां से लावा बाहर आया, तो ये लावा, पतला लावा, बेसिक लावा दूर तक बहता चला जाता है, बेसिक लावा दूर तक बहता चला जाता है। तो इससे क्या होता है, एक इस तरीके के पठार का निर्माण होता है और इसी को कहा जाता है शील्ड प्लेटू, या इसी को कहा जाता है शील्ड कोन। ठीक है सर, इसी को हम कहेंगे शील्ड प्लेटू या कहेंगे शील्ड कोन, जो कि बेसिक लावे के इरप्शन से देखने को मिलती है। तो बेसिक लावा शंकु या शील्ड शंकु कुछ भी बोल सकते हो आप, शील्ड कोन बोल सकते हो या बेसिक लावा शंकु या बेसिक लावा कोन बोल सकते हो। लावा पतला होता है, हल्का होता है और दूर तक फैला जाता है, तो इसके फलस्वरूप इस शंकु का निर्माण होता है, इसे शील्ड कोन कहते हैं। और इस तरीके के सामान्यतः हवाई द्वीप में देखने को मिलते हैं। एसिडिक शंकु, लावा गाढ़ा होगा तब आपका देखने को मिलता है। स्ट्रोम्बोली जो वॉल्केनो है वहां पे देखने को मिलेगा। कंपोजिट जो है वो भी स्ट्रोम्बोली, उसका उदाहरण देखने को मिल जाएगा। एक देखने को मिलती है ज्वालामुखी प्लग, डाट या डायट्रम इसको कहते हैं। ज्वालामुखी प्लग क्या होती है या डाट डायट्रम क्या होती है, इसकी तो इमेज दिखाता हूं तुम्हें यार, इसकी तो जो है इमेज ही देखते हैं। आ, एक मिनट, कल से यार मैं इमेज लिया करूंगा।
Volcanic plug, tools, creative common licence, आ जाओ सर। ये वॉल्केनिक प्लग दिखाई दे रही है, मतलब कोई मेरे को बड़ा मतलब सही सा एक दिखाई दे रहा है, इसका मैं यूज करने का राइट रखता हूं यार। आओ चलो, आ, ये आपको दिखाई दे रही है, एक इमेज दिखाई दे रही है, यहाँ पे दिखाई दी है ये कुछ कुछ इस तरीके की इमेज, मतलब एक पहाड़ी जो है ना इस तरीके से सीधी इस तरीके से दिखाई दे रही है, गर्दन सी दिखाई दे रही है आपकी, अलग सा एक टुकड़ा जो है वो दिखाई दे रहा है कहीं मेरे को अलग क्षेत्र में। अब देखो ये बनेगा कैसे, ये ऐसे बनता है आपका कि कहीं पे volcanism हुआ, ज्वालामुखी उद्गार हुआ, और उद्गार के बाद में ये मेरे को वॉल्केनिक इरप्शन देखने को मिलता है। इरप्शन के बाद में यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है कि ऊपर वाली जो चट्टाने हैं ये बड़ी कमजोर हैं, और ये जो इनका इरोजन या अपरदन होना शुरू हो जाएगा, ये धीरे धीरे क्या होंगी आपकी घिस जाएंगी, ये घिस जाएंगी, ये घिस जाएंगी। अब जब ये घिस जाएंगी तो अंदर वाला जो लावा जो कठोर अवस्था के अंदर था वो कुछ इस तरीके से मेरे को दिखाई देता है, अलग से, अलग से ये इस तरीके से दिखाई देता है। वॉल्केनिक नेक बोलते हैं, वॉल्केनिक प्लग बोलते हैं। आंसर क्या होगा, ज्वालामुखी प्लग या वॉल्केनिक नेक, ज्वालामुखी की गर्दन किसको कहा जाएगा? ज्वालामुखी उद्गार के पश्चात या वॉल्केनिक इरप्शन बंद होने के पश्चात जब वॉल्केनिक पाइप, ज्वालामुखी का जो पाइप है ये आपका इरोजन होने के बाद में सीधा दिखाई देता है, अपरदन के बाद में सीधा दिखाई देता है, तो इसको बोलते हैं वॉल्केनिक प्लग या डाट बोलेंगे। मेसा या बूटी, इसकी भी बात कर लेते हैं। मेसा या बूटी आपने राजस्थान के अंदर पढ़ा होगा, मेसा का पठार, या आपने राजस्थान के अंदर पढ़ा होगा कि आपको देखने को मिलता है क्या, बूटी देखने को मिलता है। ये ये मेरे को मतलब सबसे सही इमेज लगती है इसकी, मेसा या बूटी की आपकी। आ, मेसा या बूटी अगर आप देखना शुरू करते हो तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, देखो वॉल्केनिक इरप्शन जब कभी होता है ना तो उस क्षेत्र के अंदर आपको क्या दिखाई देगा, एक पठार का निर्माण होता हुआ दिखाई देता है, और लास्ट में कुछ इस तरीके की स्थलाकृतियां दिखाई देती हैं बची हुई। ये आपका कैसे बनेगा, मान लो कहीं पे आपका शांत प्रकार का ज्वालामुखी उद्गार हुआ, और शांत प्रकार के ज्वालामुखी उद्गार के बाद में वहां पे क्या देखने को मिलता है मेरे को आपका आ, लावा निकला, लावा जैसे ये निकला तो एक पठार बन गया पूरा का पूरा, ये पठार बन चुका है, ये पूरा का पूरा वॉल्केनिक प्लेटू बन चुका है। अब पठार बनने के बाद में इसका इरोजन होना शुरू होता है, इसका अपरदन होना शुरू होता है। शांत उद्गार वाले ज्वालामुखी के अंदर जब बेसाल्टिक पठार बन जाता है, ज्वालामुखी उद्गार बंद हो जाता है, अब इसका अपरदन होगा, ये धीरे धीरे घिसना शुरू हो जाएगा ऐसे आपका, और जब ये घिसना शुरू हो जाएगा तो यहां पे क्या कुछ इस तरीके की स्थलाकृतियां दिखाई देंगी, कुछ इस तरीके की स्थलाकृतियां दिखाई देंगी, कुछ इस तरीके की स्थलाकृतियां दिखाई देंगी बहुत बड़े क्षेत्र में।
तो ये जो आपके खड़े खंड दिखाई दे रहे हैं ना, इन्हीं को कहा जाता है। अगर बड़ा एक आकार है तो मैं उसको बोलूंगा मेसा, और छोटा आकार है तो इसको मैं बोलूंगा आपका बूटी। ठीक है, आप बोल सकते हो कि बेसाल्टिक लावा क्षेत्र के अंदर वॉल्केनिक पठार में या वॉल्केनिक प्लेटू में इरप्शन के बाद में या इरोजन के बाद में जो अवशेष ये पूरा पठार बना हुआ था, नदी ने या हवा ने इसको पूरे को घिस दिया, ये उसके अवशेष दिखाई दे रहे हैं। ये छोटे छोटे इस पठार के अवशेष दिखाई दे रहे हैं। तो इन अवशेषों को क्या बोलते हैं? मेसा या बूटी के नाम से जाना जाता है। ये आपका हमेशा शांत उद्गार वाले ज्वालामुखी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। इसका निर्माण लावा मैदान में नदियों के अपरदन के फलस्वरूप होता है। ऐसी आकृति को लावा युक्त मेसा कह सकते हैं। और सामान्यतया ये आपको भारत के अंदर देखने को मिलेगी कहां पे? छोटा नागपुर का पठार जो है यहां पे, और छोटा नागपुर के पठार के अंदर जो देखने को मिलता है रांची का प्लेटू, इसको आपका मेसा का उदाहरण बताया जाता है भारत के अंदर। रांची का पठार मेसा का उदाहरण है, और छोटा नागपुर पठार में भारत में इसको पाट लैंड या पाट क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपसे पूछे कि पाट क्षेत्र कहाँ है तो मैं बोलूंगा आपका भारत के अंदर छोटा नागपुर पठार में देखने को मिलता है। मेसा या बूटी भारत में किस नाम से जानी जाती है छोटा नागपुर पठार में? तो मैं बोल सकता हूं पाट लैंड के नाम से जानी जाती है आपका, और ये इसके इरोजन के फलस्वरूप बनता है। ठीक है सर, यहां तक की कहानी क्लियर है क्या? बताओ सर, यहां तक की कहानी क्लियर है आपकी? यहां तक तो कोई डाउट नहीं है मेसा या बूटी तक आपका? बताओ। बाकी इनकी मैं इमेज लेके आऊंगा कि ये इमेज के थ्रू जो है आप थोड़ा ढंग से इनको समझ सकते हो। कोर्स कब लाओगे? Writing sir, sir A R C sir मैंने 24 नवंबर बता दिया ना। वर्ल्ड Geography का बैच है बिल्कुल भाई, मेरा वर्ल्ड Geography का है आपका, वर्ल्ड Geography का है सर जी। मैंने तो प्लस का ही हूं सर, प्लस पे कोर्स 24 तारीख से है मेरा आपका। ओके, यूट्यूब चैनल नहीं मिल रहा है सर मेरा कोई अशोक भाई यूट्यूब चैनल नहीं है, मैं Unacademy के एम्प्लॉई हूं, मैं Unacademy पे ही मिलूंगा। आ, मेरा कोई यूट्यूब चैनल नहीं है। टेलीग्राम चैनल जरूर है सर, है ना, टेलीग्राम चैनल जरूर है, Geography बाय Tushar Tyagi, आप उस टेलीग्राम चैनल को सर्च कर सकते हैं, आ, वहां पे मैं आपको मिल जाऊंगा। ओके, आज टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको शीट प्रोवाइड करवाऊंगा। ये कुछ बेसिक सी बात करी थी मैंने आपकी। बाह्य संरचना के अंदर दो दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, मेसा या बूटी किसे कहते हैं, शायद आप ये चीजें समझ गए होंगे। अब देखो, एक तो हो गया इनको समझना, अब दूसरी जो स्टेप इस पे होती है वो क्या होती है, इन पे दो दो नंबर के जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो निकाल के रटना या वो निकाल के याद करना। दो नंबर के और पांच नंबर के। volcanism से एक क्वेश्चन आने का चांस रहता है दो नंबर का, अर्थक्वेक से एक क्वेश्चन आने का चांस रहता है दो नंबर का या पांच नंबर का। तो यहां से दो दो नंबर के कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, पांच नंबर के कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सारे हम देखने शुरू करेंगे। वॉल्केनिक टाइप पे भी कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बता दूं, आ, आप देखना शुरू करते हैं तो आ, जैसे दो नंबर के अगर मैं क्वेश्चन बताऊं, यहाँ पे अब तक जो हमने आ, जो चीज़ें पढ़ी हैं, दो नंबर के जो क्वेश्चन बन सकते हैं, एक तो आपका कुछ क्वेश्चंस की मैंने कल बात करी ही थी आपके सामने, कुछ क्वेश्चंस और देख लीजिए। जैसे आपको देखने को मिल जाएगा क्या लैपली किसे कहते हैं, ये दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। तो लैपली ज्वालामुखी उद्गार के समय विखंडित पदार्थ में मटर के दाने के आकार के टुकड़े। हवाई तुल्य ज्वालामुखी के बारे में बताइए, या हवाई टाइप ज्वालामुखी किसे कहते हैं, दो नंबर का क्वेश्चन। तो सबसे शांत स्वरूप का ज्वालामुखी देखने को मिलता है हवाई तुल्य ज्वालामुखी आपका, और क्योंकि लावा पतला होता है और ये आपका हवाई आइलैंड पे देखने को मिलता है, इसलिए इसे हवाई तुल्य ज्वालामुखी के नाम से जाना जाता है आपका, ठीक है। उसके अलावा रिंग ऑफ फायर वो बात अलग की है। दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन क्या है, विश्व में किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, इस तरीके का क्वेश्चन आपका पांच नंबर का बन सकता है कि सेंटर इरप्शन ज्वालामुखी कहाँ है और विश्व में कहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। ज्वालामुखी उद्गार के फलस्वरूप बनने वाली आंतरिक संरचनाएं कौन सी हैं, दो नंबर का फैक्चुअल क्वेश्चन बन सकता है। उसके अलावा नेक्स्ट पर्वतों की बात आ गई कि वलित पर्वत, ब्लॉक पर्वत, अवशिष्ट पर्वत, ये आगे देखने को मिलेगी आपके, ठीक। तो ये कुछ टॉपिक थे वॉल्केनो के, और इसके क्वेश्चंस जो थे वॉल्केनो के जो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे वो प्लस इनके आंसर यहीं पे इसी यूट्यूब पे मैं आपको मॉडल आंसर भी दूंगा। अभी केवल केवल टॉपिक करवा रहा हूं, और प्लीज अगर कोई टॉपिक समझने में नहीं आ रहा है तो वो आप मेरे को बता दो कि सर ये चीज समझने में नहीं आई, आ, आप ये बता दीजिए मेरे को। इनकी पीडीएफ मिल जाएंगी सर, इनकी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी आपको। जो चैनल है Geography बाय Tushar Tyagi, आप उस चैनल पे जाके सर्च कर सकते हो, वहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा पीडीएफ तो, ठीक है। पीडीएफ वो आपकी है, मेरे किसी भी काम की नहीं है, आप उनको देख सकते हो, आप ले सकते हो उनको। बाकी आज आंसर राइटिंग की शीट मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। बाकी आप प्लस ज्वाइन करना चाहते हो, अगर मेंस की तैयारी करना सोच रहे हो तो बिल्कुल आप कर सकते हो। आ, प्लस पे आपको रेज your hand करके ऑप्शन मिलेगा, तो वहां पे आप एजुकेटर से डायरेक्टली बात भी कर सकते हो। उसके अलावा अनलिमिटेड अनलिमिटेड कोर्सेज मिलेंगे, ऑनलाइन ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स के टॉप एजुकेटर देखने को मिलेंगे, लाइव टेस्ट सीरीज आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। उसके अलावा आपको पीडीएफ स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया जाएगा, RAS मेंस की आंसर राइटिंग यहाँ पे करवाई जाएगी। अब बात ये आती है कि सर कम्युनिकेशन कैसे करेंगे। कम्युनिकेशन Unacademy पे आप जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आपको रेज your hand करके ऑप्शन मिलता है, एजुकेटर से डायरेक्टली आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, समस्या जो है वो बता सकते हैं अपनी। RAS मेंस का कोर्स हमारा 28 अक्टूबर से चल चुका है। प्रीलिम्स और मेंस 2022 का हमारा एक साल का कोर्स 29 अक्टूबर से शुरू हो रहा है, आ, हो चुका है। 30 अक्टूबर से ये RAS मेंस पेपर फोर का हमारा कोर्स आ चुका है और ग्राम सेवक यानी कि बीडीओ का तीन नंबर से तीन नवंबर से हमारा कोर्स आपका स्टार्ट हो रहा है। एक कोर्स आपको सेकंड ग्रेड का देखने को मिलेगा 27 अक्टूबर से। तो अगर आप राजस्थान में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो देखो, अब यहाँ पे ये नहीं कि मैं केवल RAS के लिए लूँ या मैं फर्स्ट ग्रेड के लूँ या सेकंड ग्रेड के लिए लूँ या फिर किसी और के लिए। यहाँ पे एक सिंगल सब्सक्रिप्शन होता है, तो आपने एक बार यहाँ पे पेमेंट करा, तिरसठ सौ रुपए दिए, आप साल भर ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आजकल में ज्वाइन करते हैं तो आपको तीन दो महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाएगा। दो साल के लिए ज्वाइन करते हैं तो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाएगा। कोड यूज कर सकते हैं टीटी लाइव। बाकी टेलीग्राम जो चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं आप।
Geography by Tushar Tyagi. Okay sir, sir इनकी पीडीएफ मिलेंगी, सर इनकी पीडीएफ मिल जाएंगी, मैंने आपको बता दिया है। बाकी आप हमारा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, एमपी, RPSC, यूपीएससी और बीपीएससी का। Unacademy Rajasthan हमारा एक यूट्यूब चैनल है, ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। और Unacademy Live RPSC जो है, इस चैनल पे आप क्लास देख ही रहे हैं, ठीक। बाकी सर अब कल जो है प्लेट टेक्टोनिक बता के फिर मैं आपसे मिलूंगा छह तारीख को। कल एक प्लेट, प्लेट टेक्टोनिक की बात करेंगे, क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है ना, बिना उसके volcanism और अर्थक्वेक के बाकी चीजें आपके बाउंस होंगी बिल्कुल। क्योंकि जब तक आप वो दो चीजें नहीं पढ़ोगे, मतलब एक प्लेट टेक्टोनिक वो आपके सिलेबस में नहीं है, पर उसकी टर्मोलॉजी, उसके जो शब्द हैं, उसका मेंस आंसर राइटिंग में उपयोग करा जाता है। आपको कोई बहुत ज्यादा डीप में जानने की जरूरत नहीं है, बस बेसिक चीजें जान लो, प्लेट टेक्टोनिक है क्या, किस क्या आधार है, और प्लेट टेक्टोनिक से किस तरीके से जुड़े हुए हैं अर्थक्वेक और volcanism. क्योंकि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जब पढ़ोगे तभी आपको भूकंप का वितरण कर पाओगे, तभी आप ज्वालामुखी का वितरण कर पाओगे, और तभी आप विश्व में वलित पर्वतों का वर्णन कर पाओगे। तो तीनों जो टॉपिक हैं उससे जुड़े हुए होंगे, तो वो अपन पंद्रह बीस मिनट में कल कर लेंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं सर कल नेक्स्ट सेशन के अंदर। तब तक के लिए thank you, good bye and have a nice time.